Hello, the question of CBSE class 10 NCERT exercise 2.2 question number 2. Find a quadratic polynomial each with given numbers as a sum and product of its zeros are respectively. So for any quadratic polynomial we know the direct formula x square minus sum of zeros zeros into x plus product of x product of zeros of zeros. तो हमें क्वेश्चन में क्या क्या दिया हुआ है? सम सम भी दिया हुआ है और प्रोडक्ट भी दिया हुआ है, तो फिर हम आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर वन ही देख लो। क्वेश्चन नंबर वन क्या है? सम ऑफ जीरोस दिया हुआ है, डायरेक्ट पुट कर सकते हैं one by four into x minus one. Second वाला क्या हो जाएगा? रूट टू रूट थ्री दिया हुआ है, डायरेक्ट पुट कर दो root two x plus one by three. Third वाला क्या दिया हुआ है? जीरो एंड फाइव दिया हुआ है, ये zero into x plus root five हो जाएगा। फोर्थ वाला क्या दिया? वन वन दिया हुआ है, तो डायरेक्ट पुट कर सकते हैं one one x square minus x plus one. Fifth वाला क्या दिया हुआ है? माइनस वन बाई फोर और प्लस वन बाई फोर दिया हुआ है, आसानी से पुश कर सकते हैं x square minus one by four x plus one by four. Six वाला कितना दिया हुआ है? फोर और वन दिया हुआ है, सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं आसानी से x square minus four x plus one. तो सम ऑफ रूट और प्रोडक्ट रूट हमें दिया हुआ है, तो बस हमें फॉर्मूले में रखना है और उसका आंसर हमें निकाल लेना है।